नेक्स्ट, यदि कोई सर्वनाम भिन्न भिन्न पुरुषों से, अलग अलग व्यक्तियों से एक से अधिक संज्ञा या सर्वनाम बताता है तो थर्ड पर्सन के बजाय हम फ़र्स्ट पर्सन प्लूरल में होगा। उदाहरण के लिए you and I have done our duty. अंग्रेज़ी में याद रखिए, शिष्टता के लिए आई एंड यू नहीं बोलते, पहले हम दूसरे को संबोधित करते हैं, you and I, Hari and I, ना कि I and Hari. He and I, ऐसा नहीं बोलते आई एंड ही। आई को हमेशा शिष्टता के नाते बाद में संबोधित करते हैं, स्वयं को अंग्रेज़ी में बाद में संबोधित करते हैं शिष्टता के नाते, कर्टसी के नाते। यू एंड ही, वहाँ पर you and he, Hari and I, I and Hari नहीं, ये बात को ख्याल रखेंगे, आई एंड हरि नहीं। सो फर्स्ट पर्सन प्लूरल होगा तो अजित उचित होगा। Coming back to this point, in this you must remember, यदि कोई सर्वनाम अलग-अलग व्यक्तियों की एक या अधिक संज्ञा अथवा सर्वनाम को बताता हो, एक या अधिक संज्ञा या सर्वनाम को बताता हो, तो थर्ड पर्सन के बजाय, अन्य पुरुष के बजाय हम उत्तम पुरुष फर्स्ट पर्सन का उपयोग करते हैं। और फर्स्ट पर्सन हमेशा आखिरी में आता है शिष्टाचार में। You and I, he and I, they and us, वे और हम, हम और वे नहीं होगा, वे और हम। तो पहले हम दूसरे को संबोधित करते हैं, ये शिष्टाचार के नाते मैं बार-बार उस शब्द का उपयोग कर रहा हूँ, कर्टसी के नाते, C O U R T S E Y, courtesy यानी शिष्टाचार। मैंने एक शब्द का यूज उपयोग किया था पूर्व में, कर्म कारक। और कर्म कारक को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? एक्यूजेटिव। आपको याद होगा कि एक्यूजेटिव कर्म कारक क्या है, और उस पर पुनः मैं बात ना करते हुए मैं आगे बढ़ता हूँ, ये मानते हुए कि आप क्रमबद्ध तरीके से समझते हुए आगे बढ़ रहे हैं और ये सुनिश्चित कर रहे हैं कि पुराना पाठ आपको अच्छी तरह समझ में आ रहा है। I, he, she, we, they, ये जो पुरुषवाचक सर्वनाम है, क्या है? पुरुषवाचक सर्वनाम। इसे यदि हम कर्म कारक एक्यूजेटिव के रूप में करें तो मी हो जाता है। आई का क्या हो जाता है? मी। ही का क्या हो जाता है? हिम। शी का हर, दे का देम और वी का अस।
आई का मी, मैं, और मी माने मेरा, मी माने मैं, कर्म कारक हो रहा है। मैं क्या हो गया? मी कर्म कारक, हिम कर्म कारक, हर, अस, देम, ये सब कर्म कारक। तो ये सर्वनाम समुच्चय बोधक एंड और द्वारा जोड़ते हैं तो मी के स्थान पे आई के प्रयोग की अशुद्धि ज़्यादा करते हैं लोग, बहुत प्राय। The the presents are for you and me, not I. The present, these gifts are for you and for me. My uncle asked my brother and me to for dinner. My uncle asked my brother and me for dinner. यहाँ क्या हो गया? क्या समुच्चय बोधक, I mean and जब जुड़ गया है, कंजंक्शन के साथ जुड़ा है और वो कर्म कारक बन गया है, तो उस समय हम क्या बोलते हैं? कर्म कारक का उपयोग करते हैं, एक्यूजेटिव शब्दों का उपयोग करते हैं। आई का मी होता है, ही का हिम होता है, शी का हर होता है, दे का देम और वी का अस। नेक्स्ट, बट का प्रयोग। बट का प्रयोग देखिए इस वाक्य में कैसे है। Nobody will help me but you, nobody will help you but me. ऐसे बट का प्रयोग प्रीपोजिशन की तरह हुआ है। बट मतलब लेकिन नहीं, बट का मतलब लेकिन होता है ना सामान्यतया। But I can come but my leg is paining, मैं आ सकता हूं लेकिन मेरा पैर दुख रहा है। तो बट का मतलब लेकिन, लेकिन यहां पर बट का उपयोग किस रूप में हुआ है? प्रीपोजिशन की तरह। प्रीपोजिशन की तरह जब होता है, nobody will help you but me, except me, except तुम्हारे अलावा और कोई मेरी मदद नहीं करेगा। तो वहां मी जो है वो क्या हो गया? कर्म कारक, और प्रीपोजिशन की तरह हुआ है। इस तरह बट के पश्चात कर्म कारक का प्रयोग करते समय थोड़ी सावधानी बरतें, which is it's a very high level English. तो आप प्रैक्टिस करेंगे तभी आएगा इस तरह का उपयोग। Nobody will help, nobody will come but him, nobody will accept but him. अपनी गलती कोई स्वीकार नहीं करेगा केवल उसके। तो बट का मतलब यहाँ केवल हो गया, लेकिन नहीं। सामान्यतया बट का अर्थ होता है लेकिन, लेकिन यहाँ केवल। Nobody but me will help you, कोई नहीं, केवल मैं तुम्हारी मदद करूंगा।
अब चलिए हम छह सात कुछ वाक्य देखते हैं और उसमें सर्वनाम छांटना है आपको, और सर्वनाम छांटना है और ये बताना है ये सर्वनाम किसके लिए आए हैं। आप समझ गए? You have to identify pronoun, identify pronoun and tell me the pronoun has come for which noun. किसके लिए आया है, which noun, which noun is it replacing और indicating. First sentence, Alice was not a bit hurt and she jumped up to her feet. Alice was not a bit hurt and she jumped up to her feet. अब इसमें सर्वनाम कौन सा है? सर्वनाम है सबसे पहला शी, उसके बाद हर। ये किसके लिए आया है? शी शब्द किसके लिए आया है? एलिस के लिए। हर किसके लिए आया है? एलिस के लिए। और एलिस बार बार ना बोल करके Alice was not a bit hurt but Alice jumped up to Alice's feet in a moment. कैसा लग रहा है, कितना वाहियात लग रहा है। तो इससे बचने के लिए हम सर्वनाम का उपयोग करते हैं संज्ञा की जगह। तो ये आप समझ गए। दूसरा, there were doors all round the hall. There were doors all round the hall but they were all locked. But they were all locked. पूरे हॉल के चारों तरफ दरवाजे थे लेकिन सभी बंद थे। लेकिन सभी दरवाजे बंद थे। तो दरवाजे दरवाजे दो बार ना बोल करके हम क्या बोलेंगे, लेकिन वे सब बंद थे। तो वे क्या है, सर्वनाम है। तो यहाँ पर क्या हुआ, they. There were doors all round the hall but they were all locked. Next, I wish I hadn't cried so much. I wish I had not cried so much. काश मैं इतना नहीं रोती। काश मैं इतना नहीं रोती। ये इन्वर्टेड कॉमा में लिखा है, देखिए, मतलब कोई बोल रहा है और जिस उसने जैसा बोला है उसको वैसे ही का वैसे ही यदि लिख दिया जाता है तो वो कोटेशन उद्धृत उद्धरण हो जाता है और इन्वर्टेड कॉमा में लिख देते हैं। तो किसने बोला है आगे, said Alice. I wish I hadn't cried so much, said Alice. यहाँ पे सर्वनाम कौन सा है, आई। दोनों बार जो आई आया है वो एलिस के लिए। Alice wished that Alice hadn't cried so much, said Alice.
यही तो मीनिंग हुआ। Alice wished that Alice hadn't cried so much said Alice. बार बार ना कह के हम उसको क्या बोले, तो एलिस जब बोल रही है तो क्या बोल रही है, काश मैं उतना नहीं रोती। तो एलिस ने कहा काश मैं उतना नहीं रोती। तो मैं जो है वो सर्वनाम है, आई जो है वो सर्वनाम है। Next, Hari bought his books and laid it on the table. Hari bought his book and laid it on the table. Hari ने किताबें, अपनी किताबें, आ, या हरि ब्रॉट his book कर लीजिए, Hari brought his book and laid it on the table. Hari ने अपनी किताबें लाई और उन्हें टेबल पर फैला दिया। हरि ने अपनी, हरि ने हरि की किताबें लाई ना बोल करके हरि ने अपनी किताबें लाई। And laid it on the table, table पर फैला दिया। इट किसके लिए है? बुक के लिए। इट किसके लिए है? बुक के लिए। तो यहाँ देखिए दो संज्ञाएँ हैं और सर्वनाम दो हैं, कौन सा सर्वनाम किसके लिए है ये आपको पहचानना है। Hari brought his book, his Hari के लिए है और it books के लिए है। Next, Rama you are a lazy boy. Ram तुम बहुत सुस्त आदमी हो। Ram you are a lazy boy. You सर्वनाम है, तुम एक सुस्त आदमी हो। राम नाम के लड़के को कोई कह रहा है, राम नाम के किसी मित्र को, अपने दोस्त को कोई कह रहा है राम तुम बहुत सुस्त आदमी हो, तो तुम जो है वो क्या है? सर्वनाम। एक और देख लें, the horse fell down and broke its legs. The horse fell down and broke its legs. अब मैंने बताया था सर्वनाम के बारे में कि यदि सजीव है तो हिज और हर होता है सर्वनाम। यहाँ पे नाउन क्या है, संज्ञा क्या है? हॉर्स। हॉर्स सजीव है कि निर्जीव है? सजीव है, लेकिन आगे ही उपयोग है इट्स लेग्स। याद आ रहा है ऐसा क्यों है? आपको मैंने बताया था कि यदि हमको नर या मादा नहीं मालूम है, कई जानवरों के बारे में हम सामान्यतः नर या मादा का अंतर नहीं लगाते बोलते समय। डॉग माने कुत्ता भी हो सकता है, डॉग माने कुतिया भी हो सकती है। कैमल माने मेल भी फीमेल भी, एलिफेंट मतलब मेल भी फीमेल भी।
ऐसी स्थिति में हम क्या करते हैं, हिज या हर नहीं लगाते, इट लगाते हैं। इसीलिए हॉर्स ब्रोक इट्स लेग्स हो गया। इट्स मतलब हॉर्स, it मतलब हॉर्स और इट्स मतलब हॉर्स का। घोड़े ने घोड़े का पैर तोड़ दिया। तो ऐसा ना बोल करके घोड़े ने अपना पैर तोड़ दिया। अपना के लिए क्या शब्द है? Its. Okay, now last use, birds build their nest in trees. Birds build their nest, nest माने घोंसला, घोंसले बहुवचन में है, बर्ड्स बहुवचन में है। तो यदि ये बहुवचन है संज्ञा, तो एक नियम मैंने आपको बताया था, यदि संज्ञा बहुवचन है तो सर्वनाम भी बहुवचन होगा, यदि संज्ञा स्त्रीलिंग है तो सर्वनाम भी स्त्रीलिंग होगा। तो यहाँ पर देखिए बहुवचन है, बर्ड्स बिल्ड their nest, अपने, उनके, देयर हुआ, हिज नहीं, हर नहीं, इट्स नहीं। बर्ड में एक वचन होता तो इट्स रहता, bird build its nest, bird builds its nest. लेकिन बर्ड्स है, बहुवचन है, बहुवचन है तो इट का बहुवचन क्या होगा? Their. Right? So there are n number of sentences. If you look at your book, you look at some magazines and find out sentences with pronouns. Practically every second, third sentence will have pronoun in place of noun, which has been used earlier in the same paragraph, just before two, three lines. And so these pronouns indicate the nouns. But what kind of pronoun? That is what is to be practiced. So we have had six, seven different kinds of pronouns, six, seven different kind of sentences telling you application of some of the rules that we have studied a while ago. Now to master the art of making using pronoun, we have some different kind of exercise. These are all different tricks to make you learn better. And so here is an exercise. निम्नलिखित वाक्यों में जहां लगाया जा सकता हो वहां सर्वनाम लगाओ। निम्नलिखित वाक्यों में संज्ञाओं के बदले जहां सर्वनाम लगाया जा सकता है लगाएं। You understand? In these sentences, use pronoun in place of nouns wherever proper. Rama had taken his watch and was looking at the watch uneasily. Rama had taken his watch and was looking at the watch uneasily.
तो यहाँ पे कहीं नाउन के बदले प्रोनाउन लग सकता है। कहाँ? राम के बदले तो ऑलरेडी मैंने हिज का उपयोग कर लिया है, तो इसका अर्थ ये हुआ कि अब जरूरत नहीं है। राम नाउन है, उसके लिए प्रोनाउन हिज हो गया, लेकिन और कोई सा नाउन है क्या यहाँ पर? यस, वॉच। वॉच यानी घड़ी, और वॉच को दो बार उपयोग किया है, तो दूसरी बार आप वॉच के बदले इट्स बोल सकते हैं। And was looking at it uneasily, क्योंकि वॉच पहले वाले वॉच में इट नहीं होगा, वॉच पहले आने दीजिए, उसके बाद दूसरा, दूसरी बार जब वॉच का फिर से, वॉच फिर से आया है तो वहां पे आप इट लगा दीजिए। तो सेंटेंस क्या बनेगा? Rama had taken his watch out and was looking at it uneasily. At it, at the watch. तो इट किसके बदले आया? The watch. दूसरा, the boys went into the garden where the boys saw a snake. अब यहां देखिए कितने नाउन हैं, गार्डन, बॉयज, स्नेक। इसमें आपको एक प्रोनाउन जोड़ डालना सही तरीके से, तो किसमें डालेंगे? क्या बॉयज को हटाएंगे? The boys went into the garden के बदले आप बोलेंगे they went into the garden. They मतलब कौन? तो बॉयज को नहीं हटा सकते। Boys went into the garden, garden के बदले आप कुछ और डाल सकते हैं? नहीं। Where the boys saw a snake, the boy saw it बोलेंगे। फिर सवाल आएगा क्या? तो स्नेक भी एक ही बार आया है नाम, इसलिए उससे भी नहीं हटा सकते। बॉयज यहां देखिए दो बार है। The boys went into a garden where they saw a snake. Boys, the boys के बदले आप बोलेंगे they, they saw a snake. तो you can understand कि संज्ञाओं के स्थान पर सर्वनाम कहां पर कैसे लगाते हैं। सर्वनाम किसी संज्ञा के बदले यदि लगाते हैं तो पहली बार वो संज्ञा वैसी ही रहती है, संज्ञा ही रहती है। जब वो संज्ञा का उपयोग दोबारा होता है आगे, तो वहां पर संज्ञा के बदले सर्वनाम लगाते हैं। और कौन सा सर्वनाम लगेगा, ये इतने सारे जो हमने नियम सीखे उसमें देखकर, उसमें समझकर हम जाने कि कौन सा लगेगा। और ऐसा करते समय हमें जेंडर को देखना होगा, ऐसा करते समय हमें नंबर को देखना पड़ता, ऐसा करते समय हमें, अ, पर्सन को देखना होगा। Right, now we come to the next. सर्वनाम का सही रूप लिखो। Another few sentences here. Write the correct form of pronoun.
कौन सा आएगा? We scored as many goals as they की them, as they scored, they. Rama and I were present कि me were present? Rama and I were present. Look at the rules, related rules. इसको समझने में यदि कुछ दिक्कत हो रही हो तो रिलेटेड रूल को खोजें जिसकी चर्चा पहले हो चुकी है, और फिर उसके बाद जोड़ने की कोशिश करें कि कौन सा रूल इसमें अप्लाई हुआ है, आई क्यों आया, मी क्यों नहीं। Can you sing as well as they या देम? यहां करता है। Can you sing as well as they? They can sing. Let you and dash try what we can do. Let you and dash try. Let you and me try what we can do. या let you and I try what we can do. क्या आएगा? अब देखिए इसमें कौन सा रूल लगेगा। I think I should not give you answer to every sentence. You look for its answer by going through the rules. जो रूल्स मैंने पूर्व में बताए हैं थोड़ा उनकी ओर झांकिए, थोड़ा उनको तलाशिए, थोड़ा खोजिए, मिलान करिए और अप्लाई करिए। मैं चार सेंटेंस और दे देता हूं आपको। Wait for Hari and dash, I और me. Wait for Hari and dash, I और me. We are not so poor as, we are not so poor as they और them. We are not so poor as dash, they और them. Ram is as old as dash, I और मी। इसमें बहुत गलतियां होती हैं, इसलिए इसकी एक्सरसाइज थोड़ी ज़्यादा ही है आई और मी के उपयोग में। Ram is as old as dash, I और me. Right, so this is enough for you to understand, to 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 hone your skill. अपने कौशल को pronoun के संबंध में अपने कौशल को अच्छा करने में इतनी एक्सरसाइज आपके लिए पर्याप्त है। सर्वनाम pronoun के बारे में और समझने के लिए अब हम आगे बढ़ते हैं। And we have another type of Word for pronouns और type of pronoun you might say निजवाचक और बलात्मक। निज मतलब स्वयं, निज। जिसको न निज गौरव तथा निज देश पर अभिमान है, वह नर नहीं, नर पशु निरा है और मृतक समान है। निज मतलब स्वयं, पर मतलब दूसरा, पराया, निजता। और बलात्मक मतलब बल, यानी फोर्स, ज़ोर। फोर्स का मतलब शारीरिक फोर्स नहीं, शाब्दिक फोर्स, जिह्वा के बल पर ज़ोर देना, एक्सप्रेशन के बल पर ज़ोर देना, भाव के बल पर ज़ोर देना, उसे हम कहेंगे निजवाचक और बलात्मक सर्वनाम। और अंग्रेज़ी में कहते हैं reflexive and emphatic pronoun. Emphatic मतलब क्या होता है? I told you emphatically, मैंने ज़ोर देकर कहा था तुम्हें कि मत जाओ, that don't go. He told me emphatically, ज़ोर देकर उसने कहा। He gave emphasis on this word, उसने इस शब्द पर ज़ोर दिया। एम्फेसिस मतलब ज़ोर, तो बलात्मक ज़ोर देना, बल लगाना, ज़्यादा उसमें ताकत लगाना, ज़्यादा ध्यान खींचने का प्रयास करना उसमें, वहाँ पर है एम्फेटिक pronoun. अब ये देखिए कौन से ये वाले प्रोनाउंस कौन से हों। निज वाले pronoun वो हैं जिसमें आखिरी में हम क्या करते हैं, एस ई एल एफ या बहुवचन में S E L V E S लगाते हैं। एस ई एल एफ या S E L V E S. एक वचन यदि है सर्वनाम, सर्वनाम एक वचन है तो इसमें एक वचन लगेगा एस ई एल एफ, और यदि सर्वनाम बहुवचन है तो S E L V E S उसमें जोड़ दिया जाएगा बहुवचन के लिए। स्वयं के लिए सर्वनाम है आई my self. आई से क्या बनता है? My self, मैं स्वयं। I myself will go, मैं स्वयं जाऊँगा। You yourself will come, तुम स्वयं आओगे। तो ये एक वचन है तो एस ई एल एफ लगाते हैं और एम्फेटिक करते हैं, जोड़ देते हैं।
Him, himself, it, itself, और इसका बहुवचन क्या है? अवर। आई का अवर, मी का our, our selves, S E L V E S, क्योंकि अवर बहुवचन है। Your selves, them selves. तो ये क्या कहलाएँगे? ऐसे नाउन जिसमें जो रिफ्लेक्सिव और एम्फेटिक हैं, ऐसे प्रोनाउन, उन्हें हम क्या कहते हैं? Compound personal pronoun. Compound personal pronoun. इन सर्वनामों को हम निजवाचक संज्ञा भी कहते हैं। निजी नहीं, निजवाचक, जो स्वयं को बताते हैं। I hurt my self, स्वयं को बताते हैं। जब सब्जेक्ट द्वारा किया हुआ कार्य किसी दूसरे पर ना पड़ के स्वयं पे पड़े तो वो रिफ्लेक्सिव या निजवाचक कहलाएगा। ख्याल करिए, सब्जेक्ट के द्वारा किया गया काम, कर्ता के द्वारा किया गया काम जब खुद पर पड़े तो क्या होगा? वो रिफ्लेक्सिव या निजवाचक कहलाएगा। I hurt myself, you hurt yourself, he hurt himself. उसने अपने स्वयं को, कर्ता कौन है? वह। उसने स्वयं को, मतलब कर्ता ने स्वयं को घायल कर दिया। हर्ट करना माने घायल करना। The horse hurt, क्या आएगा? Himself, no no no. Herself, no no no. Horse में क्या आएगा? जब हमको लिंग नहीं मालूम है तो इट आता है। Horse hurt itself, horse hurt itself. We hurt our self, हम करता है, हमने अपने स्वयं को घायल कर दिया। They hurt themself, वे करता है, उन्होंने स्वयं को अपने को घायल कर लिया, दूसरे को नहीं किया। तो जब कर्ता के द्वारा किया गया कार्य अपने स्वयं पे आता है तो निजवाचक सर्वनाम का उपयोग करते हैं और ये उसके उदाहरण हैं। रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन में प्रत्येक क्रिया के कर्म की तरह प्रयोग किया जाता है तथा क्रिया के कर्ता द्वारा किसी निर्दिष्ट व्यक्ति या वस्तु को सूचित करते हैं, जो इस बात इन उदाहरणों में स्पष्ट है। स्वयं को सूचित कर रहा है। I myself, you yourself, they themself, she herself, he himself. He एक वचन है, लड़का है, उसका कर्म क्या बनेगा? Him, right? So this way we can understand what is निजवाचक pronoun.
निजवाचक pronoun, जिसमें, जिसे हम अंग्रेजी में रिफ्लेक्सिव भी कहते हैं, रिफ्लेक्सिव pronoun. और वैसे ये सब किसमें आते हैं, किस कैटेगरी में आते हैं? Compound personal pronoun. अब यदि सेल्फ की बात चल रही है, एस ई एल एफ, तो ये भी जान लें कि कई बार सेल्फ को हम संज्ञा जैसा उपयोग भी करते हैं। जरूरी नहीं कि हर बार सेल्फ सर्वनाम के लिए हो, लेकिन सेल्फ यदि सर्वनाम के लिए है तो सेल्फ के पहले कर्म कारक के रूप में मी या my self, him self, her self ऐसा pronoun जुड़ेगा। लेकिन संज्ञा के जैसा भी उपयोग करते हैं सेल्फ को। यदि सेल्फ को संज्ञा के जैसा उपयोग किया तो कैसा उपयोग होगा? He cares nothing for self. He cares nothing for self. Himself के बदले हम क्या बोल रहे हैं? सेल्फ। तो सेल्फ क्या हो गया? संज्ञा हो गए। He thinks much of self. वो अपने बारे में बड़ा सोचता है, बड़ा ऊंचा सोचता है, अपने को बड़ा ऊंचा समझता है। जब ऐसा बोलना हो तो हम क्या बोलते हैं? He thinks much of himself. तो हिम को गायब कर दिया और सेल्फ लगा दिया, तो सेल्फ क्या हो गया? संज्ञा हो गया, उसमें हीन या हिम नहीं है। ये हुआ रिफ्लेक्सिव निजवाचक, कंपाउंड पर्सनल pronoun में निजवाचक pronoun. अब बलात्मक क्या है, एम्फेटिक क्या है, जोर देने वाला क्या है? जो अभी हमने पढ़ा उसमें हमने देखा जब कर्ता स्वयं के लिए कुछ कर्म कर रहा है, उसका कर्ता के द्वारा किए गए कार्य का प्रभाव स्वयं पे पड़ रहा है, तब होता है, तब वहां पे आता है। लेकिन अब इस वाक्य को देखो, I will do it myself, I will do it myself. और एक है I myself saw him do it, मैंने स्वयं ने देखा, कर कौन रहा था? कोई और। मैंने स्वयं को उसे करते हुए देखा, I myself saw him do it. अब यहां जो my self आ रहा है, I will do it myself में हम my self लगाने की जरूरत क्या है? I will do it, मैं करूंगा। लेकिन हिंदी में जब हम बोलते हैं मैं स्वयं करूंगा, वो स्वयं करेगी, वो स्वयं नहाएगा, मतलब क्या हुआ? कोई दूसरा उसे नहीं नहलाएगा। जोर किस बात पर? उसके स्वयं पर। जब ऐसा हम जोर देते हैं, I will tell him myself, नहीं नहीं तुम मत बताना, मैं खुद उसे बताऊंगा, मैं स्वयं उसे बताऊंगा। मैं स्वयं में मैं जोर दे रहा हूं, बल लगा रहा हूं, ये बलात्मक है, ये निजवाचक नहीं है।
I hope you are very clear about the difference between nijvachak and balatmak. You are very clear about reflexive and uh, uh, emphatic. Emphatic मैं अपने लिए जोर दे रहा हूं। She herself says so. वो खुद ऐसा कहती है, वो स्वयं ऐसा कह रही है। She herself says so. यहां जोर दे रहे हैं, तो ये बलात्मक हो गया। He himself did it, उसने स्वयं किया है वो भाई, दूसरों से नहीं करवाया, उसने स्वयं किया। He hurt himself, उसमें क्या हो रहा है? He hurt himself, he said himself, उसने स्वयं ने कहा है। He hurt himself ने स्वयं को चोट पहुंचाई है। ये तो निजता हो गया, निज पर। और मैं अभी क्या बोल रहा हूँ? She herself, he her himself said, he himself said, उसने स्वयं ने कहा है। तो मैं जोर देने के लिए स्वयं शब्द के लिए हिमसेल्फ लगा रहा हूँ। उसने कहा है पर्याप्त है, लेकिन जोर देना हो तो मैं क्या बोलूँगा? किसी और ने नहीं कहा, उसने कहा है। ऐसे में उसको बलात्मक सर्वनाम कहेंगे या एम्फेटिक pronoun कहेंगे। The town itself is not very large. The town itself, वह शहर स्वयं बड़ा नहीं है। स्वयं जब शब्द आता है, they themselves admitted their guilt, उन्होंने स्वयं स्वीकार किया, भाई मैंने उन पे जोर नहीं दिया, मैंने उन पर दबाव नहीं डाला था स्वीकार करने के लिए अपनी गलतियां, उन्होंने स्वयं स्वीकार कर लिया कि उन्होंने गलती की है। स्वयं स्वीकार कर लिया का अर्थ क्या हुआ? जोर दे रहे हैं, किसी का दबाव नहीं था उन पर, किसी ने धमकाया नहीं, उन्होंने स्वयं स्वीकार कर लिया। सो this is called बलात्मक pronoun, बलात्मक सर्वनाम और एम्फेटिक pronoun. एम्फेटिक मतलब जोर देने वाला, right? So let's do some exercise. By way of uh, exercise, we would learn a bit better on what is uh, emphatic and what is uh, reflexive. I will go myself. I will go myself. क्या है ये? एम्फेटिक और रिफ्लेक्सिव? एम्फेटिक, मैं स्वयं जाऊंगा, तुम नहीं जाओगे। I will go myself. Rama has hurt himself. ये बड़ा सरल उदाहरण है क्योंकि ये उदाहरण पहले किया है, तो ये क्या आएगा? निजता, reflexive pronoun. Rama has hurt himself. We often deceive ourself. Deceive मतलब धोखा देना।
We often deceive our self हम अपने स्वयं को धोखा देते हैं। ये क्या है? This is again स्वयं को ज़ोर दे रहे हैं, दूसरे को धोखा नहीं देते, अपने को देते हैं, अपने स्वयं को देते हैं। Emphatic next is I myself heard the remark मैंने स्वयं सुना, मैंने स्वयं सुना है। तो यहाँ स्वयं पे ज़ोर दे रहे हैं तो एम्फेटिक है। Quit yourself like men quit yourself like men आदमियों की तरह छोड़ दो। Quit yourself like men क्या है ये? आदमियों की तरह छोड़ दो। Emphatic quit yourself next is I was sitting by myself मैं अपने तई बैठा हुआ था। मैं स्वयं बैठा हुआ था नहीं, मैं अपने तई बैठा हुआ था। तो ये क्या होगा? निजता। Let us note down five more sentences as practice exercise. The dog choked himself. गलत है, क्योंकि डॉग के लिए इटसेल्फ आता है। The dog choked itself. They gave themselves a lot of trouble. They gave themselves a lot of trouble. He set himself a hard task. He set himself a hard task. Fourth, they enjoyed themselves. They enjoyed themselves. And fifth one, you can write down, they have got themselves into a mess. They have got themselves into a mess. Mess मतलब अस्त व्यस्त. They have got themselves into a mess. इसको अब आप देखिए कि ये कौन सा रिफ्लेक्सिव है और कौन सा एम्फेटिक है। और कंफ्यूजन हो किसी तरह की दुविधा में, आप जो पूर्व में जो नियम बताए गए उनकी ओर झांके थोड़ा। बार बार पुनरावृत्ति अच्छी होती है एक अच्छे विद्यार्थी के लिए, तो पुनरावृत्ति भी होगी और सही जगह पर आप पहुंचेंगे तो सही सीखेंगे।